तो hello friends, welcome back to the my channel. इस वीडियो में मैं आप लोगों को मेनली तीन चीज़ों को बात करूंगा, ठीक है। पहला बात करूंगा कि Bcece Le का जो हम लोगों का काउंसलिंग हो गया अभी तक आप लोगों को पता है, तो क्या सेकंड राउंड काउंसलिंग हो गया, तो क्या थर्ड राउंड काउंसलिंग होगा क्या, ये भी बहुत लोगों को मन में ये डाउट था। तो इसको मैं बताऊंगा कि क्या थर्ड राउंड का जो काउंसलिंग है वो प्रोसेस में है या होने के चांसेस है या नहीं है, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना, ठीक है। और दूसरा मैं पॉइंट बात करूँगा कि Bcece Le के थ्रू जिन लोगों का एडमिशन हो गया है उन लोगों की क्लासेस कब से स्टार्ट होना चालू हो जाएंगे कॉलेज में, ठीक है। और तीसरा मैं बात करूंगा आप लोगों को कि अगर आपका एग्ज़ाम होने वाला रहेगा तो कब तक एग्ज़ाम होने के चांसेस है, क्योंकि आपको पता है कि अब हम लोग का सेशन जैसे स्टार्ट होगा तो हम लोग को सेशन स्टार्ट तो बहुत पहले होना चाहिए था, बट अभी लेट हो चुका है, ठीक है। तो लेट हो चुका है तो क्या कब तक हम लोगों का चांसेस है, हम लोगों का कब से सेमेस्टर का एग्जाम होगा, इन सभी बातों को हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो बने रहिएगा वीडियो को अंत तक, क्योंकि वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही नॉलेजेबल रहेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए गाइस, सबसे पहले आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख पा रहा है कि एक यहाँ पे आपको पेपर का कटिंग दिख रहा है, ठीक है। तो इसमें मेनली जो बात किया गया है उसके ऊपर हम लोग बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पे सिंपल यही बताया है कि Bcece में नए सत्र की पढ़ाई की तीन फरवरी से, ठीक है, यानी कि जो पढ़ाई आप लोग का न्यू सेशन का स्टार्ट होगा वो कब से होगा, तीन फरवरी से होगा, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया है, ठीक है। तीन फरवरी मैं बोल रहा हूँ, और ये ज़रूरी नहीं है कि सभी कॉलेज का ये तीन फरवरी से होगा, हो सकता है कुछ लोगों का एक फरवरी से भी हो जाए, कुछ लोगों का पाँच फरवरी से भी हो, ठीक है। ये एग्जैक्ट डेट नहीं है, क्योंकि ये जो मतलब पेपर का कटिंग है ये स्पेशली किसी एक कॉलेज को डिनोट करता है, वो करता है आपको भागलपुर इंजीनियरिंग कॉलेज का। अभी मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताता हूँ। तो चलिए इसको थोड़ा सा बैक कर लेते हैं हम लोग और यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है भागलपुर, ये ठीक है। ये नोटिस भागलपुर से मेनली निकल करके आया है पेपर में, ठीक है। यहाँ पे बताया रहा है कि बीटेक के कोर्स के लिए तीन फरवरी से नए सत्र के क्लास शुरू होंगे, नए सत्र के क्लास शुरू होंगे। अब इसमें ये क्लियर नहीं किया गया है कि नए सत्र की क्लास यानी फर्स्ट ईयर वालों का या सेकंड ईयर वालों का। आपको पता है कि हम लोगों ने Bcece करा है ना, तो हम लोग का सेकंड ईयर में डायरेक्ट से डायरेक्टली एडमिशन लिया गया है, ठीक है। तो अब यहाँ ये चीज़ कंफर्म नहीं होगा, लेकिन आगे पढ़ करके हम लोग समझेंगे, ठीक है। यहाँ पे बताया जा रहा है कि कोविड के कारण इस बार सत्र सात महीने लेट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे सात महीने लेट हो चुके हैं। और छः महीने का तो हम लोगों का सेमेस्टर ही होता है, यानी कि एक सेमेस्टर एक, एक सेमेस्टर हम लोग का ऐसे भी निकल गया है, और साथ ही साथ एक महीना और हम लोग लॉस में हैं। तो आप समझ सकते हो कितना हम लोग लेट है यहाँ पे, ठीक है। और यदि हम लोग बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे और क्या बात किया जा रहा है कि फर्स्ट ईयर के छात्रों के लिए सत्ताईस जनवरी से दो फरवरी तक इंडक्शन कार्यक्रम की शुरुआत की जाएगी, ये ठीक है। तो देखिए सत्ताईस जनवरी यानी कि कल, आज है छब्बीस जनवरी, कल यानी सत्ताईस जनवरी यानी कल से और दो फरवरी तक ले ये इंडक्शन कार्यक्रम चलेगा, ठीक है। अब देखिए इंडक्शन कार्य के बाद से क्या होगा, इंडक्शन कार्य कार्यक्रम और क्लासेस दोनों ऑनलाइन मोड में होंगी, यानी कि ये भी आपका क्लियर हो गया है कि आपके क्लासेज जो होंगे अभी ऑफलाइन नहीं चलेंगे, यानी कि कॉलेज आपको अभी मुख्य रूप से ओपन नहीं किया जाएगा। अभी जो आपका क्लास चलेगा वो ऑनलाइन मोड में चलेगा, यानी कि ऑनलाइन ही आपको क्लास करना पड़ेगा, ठीक है।
इसके बाद हम लोग आगे बात करते हैं, तो इसको थोड़ा सा बैक कर लेता हूँ। अब देखिए आगे में यहाँ बताया जा रहा है कि ऑफ, ऑफलाइन और अब, अभी ऑफलाइन क्लासेस शुरू नहीं किया जाएगा। प्रभारी प्राचार्य डॉक्टर पुष्पलता वर्मा ने बताया कि हमारे यहाँ क्लासेस तीन फरवरी से शुरू होंगी। देखिए ये भागलपुर की जो है यहाँ पे प्रिंसिपल, उन्होंने ये बताया है, प्रभारी है, सॉरी प्रिंसिपल नहीं, तो प्रभारी उन्होंने ये बताया है कि हम लोग के यहाँ तीन फरवरी से क्लासेस चालू होंगे। यानी कि ये भी यहाँ पे क्लियर हो रहा है कि उनके यहाँ तीन फरवरी से क्लासेस चालू होंगे, लेकिन बाकी लोग हो सकता है बाद भी करें या पहले भी कर सकते हैं। लेकिन आपके माइंड में एक ब्रॉड आइडिया लग रहा होगा कि क्लासेस जो है किसके अप्रॉक्सीमेट स्टार्ट होने वाले हैं। यानी कि आप समझ लो जनवरी में आपके क्लास स्टार्ट नहीं होंगे, क्लास स्टार्ट होंगे कब से, फरवरी से, ठीक है। और यहाँ पे देखिए और बात किया गया है कि कॉलेज में अब मैंने क्या बोला कि थर्ड काउंसलिंग होगा या नहीं होगा, उसके ऊपर भी हम लोग बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पे अब आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में थर्ड काउंसलिंग होगा या नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि अब भी कॉलेज में पंद्रह सीटें खाली हैं, तो पंद्रह सीटें कॉलेज में खाली है जो थर्ड राउंड तक भर जाएगी। यानी आप समझ सकते हैं कि थर्ड राउंड काउंसलिंग कहीं ना कहीं होने वाला है, क्योंकि पंद्रह सीट अभी क्या है, खाली है। कुल दो सौ पचासी सीटों में दाखिला हो चुकी है, ठीक है। यानी कि थर्ड राउंड काउंसलिंग भी समझ लीजिए कि होने ही वाला है। तो थर्ड राउंड काउंसलिंग होगा, इसलिए हम लोग का क्लासेस और लेट से स्टार्ट होंगे। और जिन लोगों ने एडमिशन ले लिया उन लोगों का क्लास डिस्टर्ब नहीं किया गया, उन लोगों को ऑनलाइन मोड में क्लासेस राउंड करने की अनुमति दी गई है और उन लोगों को शायद लिंक भी मिलने लगा होगा। मुझे तो मेरा लिंक आ गया था, मेरा क्लास ओपन हो गया है, ऑनलाइन मेरा क्लास कंडक्ट हो रहा है, ठीक है। आज तो छब्बीस जनवरी था तो बंद था, कल से रेगुलर क्लासेस चलेंगे, ठीक है। तो कल से मेरा क्लास चल रहा है, मुझे तो लिंक आ गया था और आप लोगों को भी शायद गया होगा, जीमेल पे चेक कर लेना, अगर नहीं गया होगा तो जीमेल पे ही लिंक जाता है ऑनलाइन क्लास मोड का, ठीक है। और ऑनलाइन क्लास मोड जो होगा वो आ, मतलब अभी कराया जाएगा और बाद में फरवरी से हम लोग का ऑफलाइन क्लासेस चालू होंगे, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन वीडियो था, आप लोगों को I hope कि अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी आपको इस चीज़ से ब्रॉड आइडिया लगा होगा तो आप मुझे कमेंट में बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो ऐसे ही इन्फॉर्मेशन देखने के लिए आप मुझे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके मुझे अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट में यूट्यूब पे रख सकते हैं, जिससे कि मैं जो भी नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको देते रहूँगा। और साथ ही साथ मुझसे कोई पर्सनल इन्फॉर्मेशन या कुछ भी आप मुझसे बातें करना चाहते हो तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा मेरे इंस्टाग्राम आईडी का, वहाँ से जाकर के मुझे फॉलो कर लेना और वहाँ से जो भी दिक्कत होगी वहाँ से भी मैं सॉर्ट आउट कर दूँगा। तो आज के लिए इतना ही, चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए साथ मेरे साथ। जय हिंद दोस्तों।